तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है crime Tak की कहानी के इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी फैमिली अच्छी होगी। आज का दिन एक ऐतिहासिक दिन है, खास दिन है। आज 4 फरवरी 2021 और चौरी चौरा ये एक कांड है, एक घटना थी। आ, हम लोगों ने अपने सिलेबस में भी पढ़ी, ये पढ़ाई जाती है। और हिंदुस्तान की आज़ादी के आंदोलन में इस चौरी चौरा घटना की एक बड़ी अहमियत है। 100 साल पूरे होने जा रहे हैं क्योंकि ये घटना थी 4 फरवरी 2022 की। आज से इसका शताब्दी समारोह मनाया जाएगा और प्रधानमंत्री ने बाकायदा आज इसका उद्घाटन भी किया इस समारोह का। तो मैं अपनी कहानी सुनाऊं आज, कहानी Ghazi की, PAKISTAN के submarine की। उससे पहले थोड़ा सा एक नज़र डाल लेते हैं कि चौरी चौरा घटना है क्या। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर के पास एक छोटी सी जगह है, गांव है। दो गांव है असल में, एक गांव है चौरी और दूसरे का नाम है चौरा। अगर आज के हिसाब से बात करें तो इन दोनों गांवों को मिलाकर आबादी करीब होगी चौदह हजार, फोर्टीन थाउजेंड। क्यों चौरी चौरा घटना क्या थी, क्यों हुआ, इतिहास में इसका दर्ज क्यों है नाम, और क्यों शताब्दी समारोह मना रहे हैं, इन सब के पीछे की कहानी यह है कि 1920-21 में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन शुरू किया था। पहली बार अंग्रेजों के खिलाफ एक बड़ा आंदोलन आज़ादी को लेकर, और जो अंग्रेजों की दमन नीति उसके खिलाफ। असहयोग आंदोलन काफ़ी सक्सेसफुल था और ऐसा लग रहा था कि अगर ये कामयाब हो गया तो शायद हम उसी वक्त आज़ादी हासिल कर लेते, हमें 1947 तक इंतज़ार नहीं करना पड़ता, मतलब करीब 20-25 साल पहले आज़ादी मिल सकती थी। लेकिन एक घटना ने इस असहयोग आंदोलन को ही ख़त्म कर दिया था और ये घटना ऐसी चौरी चौरा कांड से जुड़ी हुई। हुआ यह कि गांधी जी की इस असहयोग आंदोलन को लेकर पूरे देश में अंग्रेज़ों के खिलाफ, अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ लोग सड़कों पर आए, जगह जगह रैलियां निकाली जाती, धरने प्रदर्शन नारे लगते। ऐसी ही एक रैली उत्तर प्रदेश के इस चौरी चौरा गांव में भी निकाली जा रही थी। तारीख थी 4 फरवरी, फोर्थ फरवरी 1922। बहुत सारे लोग सड़कों पर थे, असहयोग आंदोलन के लिए नारे लगा रहे थे, गांधी जी की टोपी पहने हुए थे। और इसी दौरान में जब वो भोपा बाजार है एक चौरी चौरा में, वहां से ये रैली गुजर रही थी, तो वहां पे काफ़ी पुलिस वाले थे और उन पुलिस वालों ने इस रैली को रोकने की कोशिश की और कहा कि ये इसकी इजाज़त नहीं है, ये गैरकानूनी है। तो वहाँ थोड़ी बहस हुई पहले लोगों में। इत्तेफाक से इसी दौरान में एक पुलिस वाले ने एक कार्यकर्ता की जो टोपी थी, गांधी टोपी, उसको सर से गिराकर और अपने बूट तले कुचल दिया। इस टोपी के अपमान को उस रैली में शामिल बहुत सारे लोग बर्दाश्त नहीं कर पाए और इसी के बाद हाथापाई शुरू हो गई, हिंसा हुई, पुलिस ने गोली चला दी। इस गोली में 3 लोग मारे गए।
जब तीन लोगों की मौत हुई और कई घायल हो गए तो फिर इस असहयोग आंदोलन की रैली में शामिल लोग भड़क गए। इसके बाद उन्होंने चौरी चौरा थाने का घेराव कर लिया। भीड़ काफ़ी थी, पुलिस वाले कम थे। चारों तरफ़ से पुलिस स्टेशन को घेर लिया। पुलिस वाले अपनी जान बचाकर चौरी चौरा उस थाने के अंदर अपने आप को बंद कर लिया। भीड़ ने भी थाने का दरवाज़ा बाहर से बंद कर दिया और इसके बाद उस थाने में आग लगा दी। गुप्तेश्वर सिंह थे उस वक्त थानेदार वहाँ के, अंग्रेज़ों के, चौरी चौरा में। तो जब थाने में 21 पुलिस वाले और गुप्तेश्वर सिंह जो थानेदार, ये 22 लोग बंद हो गए। इसके बाद भीड़ में से कुछ लोगों ने उस थाने में आग लगा दी। इस आग लगाने की वजह से चूँकि पुलिस वाले बाहर नहीं निकल पाए 22 के 22 पुलिस वाले उनकी ज़िंदा जलने से मौत हो गई। यह खबर आग की तरह पूरे देश में फैली। घटना थी चार फरवरी की, जो आज चार फरवरी है। और कहते हैं कि इस घटना के बाद गांधी जी को बड़ा झटका लगा, क्योंकि गांधी जी अहिंसा के रास्ते पर चलकर आज़ादी हासिल करना चाहते थे। और उनका मानना था कि हिंसा का कोई रास्ता नहीं है, बेशक टाइम लगे, लेकिन हम हिंसा के बलबूते पर आज़ादी नहीं लेंगे। तो असहयोग आंदोलन गांधी जी ने ही शुरू किया था, लेकिन चौरी चौरा घटना के बाद 12 फरवरी, इस इंसिडेंट के आठ दिन के बाद ट्वेल्थ फेब 1922 को गांधी जी ने असहयोग आंदोलन अचानक वापस ले लिया और कहा कि बस अब ये खत्म। और उसकी वजह यही थी, ये हिंसा और 22 पुलिस वालों की मौत। इसको लेकर उस वक्त के बहुत सारे जो नेता थे, जो आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे थे, गांधी जी के इस फैसले के खिलाफ भी हुए कि असहयोग आंदोलन काफ़ी अच्छा चल रहा था और इस तरीके से वापस नहीं लिया जाना चाहिए था। तो मतभेद भी हुआ, जिसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू और बाकी भी नेता थे। लेकिन इस चौरी चौरा घटना के बाद असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया गया। ये इस घटना की सबसे बड़ी चीज़ है, इससे जुड़ी हुई। तो 12 फरवरी को 4 फरवरी को चौरा, चौरी चौरा घटना हुई और 12 फरवरी को गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया। उसके बाद अंग्रेज़ों ने अपनी वहाँ पे जो घटना में शामिल थे उनमें से बहुत सारे लोगों को गिरफ़्तार किया, जिन्होंने पुलिस स्टेशन में आग लगाई थी। और जब गिरफ़्तार किया 200 से ज़्यादा लोगों को पकड़ा गया और इन लोगों में से बाद में करीब एक सौ बहत्तर लोगों को अदालत ने एक साल के अंदर अंदर ही, ये 1922 की घटना थी और 1923 जुलाई आते आते अंग्रेज़ी अदालत, अंग्रेज़ी जजों ने एक सौ बहत्तर लोगों को फांसी की सज़ा सुना दी 172 लोगों को चौरी चौरा कांड के इल्ज़ाम में। तब इस केस को लड़ रहे थे वकील पंडित मदन मोहन मोहन मालवीय। उन्होंने किसी तरीके से बाद में इसको चैलेंज किया ऊपरी अदालत में और एक सौ बहत्तर जिन लोगों को फांसी दी गई थी, उनमें से एक सौ इक्यावन लोगों को बरी करवा दिया। कुल 19 बचे लोग चौरी चौरा कांड के इल्ज़ाम में अंग्रेज़ों ने 19 लोगों को फांसी दे दी। 19 को फांसी दी, इसके अलावा इन सभी को 2 से 11 जुलाई 1923 को फांसी दी गई। फांसी देने के अलावा करीब 14 लोगों को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई, कुछ लोगों को 8 साल की सज़ा सुनाई गई। लेकिन चौरी चौरा घटना में जहां 22 पुलिस वाले जिंदा जलकर जिनकी मौत हुई थी, उसके बदले में अंग्रेजों ने 19 हिंदुस्तानियों को फांसी पे चढ़ा दिया। इन 19 के 19 लोगों के स्मारक आज चौरी चौरा में हैं और इसी घटना को लेकर शताब्दी समारोह की शुरुआत आज से हुई है। प्रधानमंत्री ने इसकी शुरुआत की है और अब जो है ये एक साल तक अलग-अलग तरीके से इस समारोह को मनाया जाएगा। तो मुझे लगा कहानी शुरू करने से पहले इस ऐतिहासिक दिन और इस ऐतिहासिक घटना से भी आपको रूबरू कराएं। तो उम्मीद है चौरी चौरा घटना क्या है ये आपकी समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं आज की कहानी की। इसकी भी लंबे टाइम से फरमाइश हो रही थी। कहानी पाकिस्तानी सबमरीन जिसको लेके बहुत सारी बातें हुई, PNS Ghazi. PNS Ghazi क्या है? PNS Ghazi एक ऐसी सबमरीन, एक ऐसा सबमरीन था जो अपने ज़माने में उस वक्त सेवेंटीज़ में बहुत ताकतवर था। PAKISTAN के तब अमेरिका के साथ बड़े अच्छे रिश्ते थे। अमेरिका ने अपनी पुरानी सबमरीन को ठीक ठाक कर, ये जो Ghazi थी, PAKISTAN को दोस्ती के एवज में ये दे दिया था। और Ghazi का उस वक्त अपना एक जलवा हुआ करता था। Ghazi की तरह ही या Ghazi से थोड़ा ज़्यादा बेहतर हिंदुस्तान के पास INS Vikrant था। ये इकलौता ऐसा था जिसमें एयरक्राफ्ट था, जिससे प्लेन भी उड़ सकते थे, फाइटर प्लेन। तो PAKISTAN के पास PNS Ghazi उस वक्त की तकनीक से बेहद लैस, बेहद घातक, खतरनाक। और इसी Ghazi के डूबने या इसमें धमाका होने की पूरी कहानी है। इस पर फिल्म भी आई थी 3-4 साल पहले। तो Ghazi जो पाकिस्तानी सबमरीन है, इसके साथ क्या हुआ, यह आज भी एक राज और रहस्य है। पूरी तरह से दावा दोनों देश करते हैं, हिंदुस्तान भी PAKISTAN भी, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिनकी वजह से चीज़ें क्लियर नहीं हुई। एक, जंग के दौरान में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको गोपनीय रखी जाती है, डीक्लासिफाइड। तो अपनी नेवी या नौसेना ने आज तक इसके जो दस्तावेज हैं Ghazi के हादसे से जुड़े हुए, Ghazi को डुबोने या Ghazi को मारने को लेकर, मैं जहां बैठा हूं इसके ठीक पीछे ये नॉर्थ ब्लॉक में ही नेवी का जो नौसेना है उनके भी यहाँ पे अध्यक्ष बैठते हैं, हेड, और यहाँ उनका दफ्तर है। कहते हैं इसी नॉर्थ ब्लॉक के अंदर कई ऐसे तालों के अंदर ये क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स बंद है जिसमें Ghazi का पूरा सच कैद है। लेकिन Ghazi की कहानी जो छन छन कर सामने आई अलग अलग तरीके से, वो क्या थी?
बात 1971 की है। पूर्वी PAKISTAN में पाकिस्तानी सेना लगातार जुल्म ढा रही थी और पूर्वी PAKISTAN के लोग एक अलग देश की मांग कर रहे थे, Bangladesh की, और वहां से बहुत सारे लोगों की के ऊपर जुल्म हो रहा था, औरतों के साथ रेप हो रहा था। लाखों शरणार्थी पूर्वी PAKISTAN से भागकर हिंदुस्तान में शरण लेने आ गए रिफ्यूजी के तौर पर। हमारी भी इससे दबाव हम पे बढ़ रहा था कि क्या किया जाए। और इसी दौरान में फिर भारत ने फैसला किया कि पूर्वी PAKISTAN के लोगों की मदद करेंगे और Bangladesh को बनाने में भी मदद करेंगे, और फिर एक जंग होती है भारत और PAKISTAN के बीच। अब इस जंग में बहुत सारे मोर्चे पे जंग लड़ी गई, लेकिन Ghazi की कहानी यहीं से शुरू होती है। असल में उस वक्त अरब सागर में जो Pakistani Navy की हालत थी वो सही थी, मजबूत थी, और भारत की भी बुरी नहीं थी, भारत की भी मजबूत थी। लेकिन बंगाल की खाड़ी में PAKISTAN कमजोर था, जबकि भारत बेहद मजबूत था। और यहां पे PAKISTAN को लगता था कि अगर बंगाल की खाड़ी में भारत को नहीं रोका गया तो फिर हार तय है। और इसीलिए PAKISTAN ने अपनी प्लानिंग शुरू की कि कैसे बंगाल की खाड़ी में भारत को कमजोर किया जाए। इसी चीज को सामने रखकर PAKISTAN ने अपने सबसे ताकतवर सबमरीन पनडुब्बी Ghazi को बंगाल की खाड़ी में भेजने का फैसला किया। 14 नवंबर 1971 को बंगाल की खाड़ी की हिफाजत के लिए जो INS Vikrant था, PAKISTAN को लगता था कि अगर INS Vikrant को किसी तरह डुबो दिया जाए, खत्म कर दिया जाए, तो बंगाल की खाड़ी में उसका राज होगा और फिर वहां पे वो हार नहीं सकता। और इसीलिए 14 नवंबर 1971 को Ghazi को, जो उनकी अपनी पनडुब्बी थी, बंगाल की खाड़ी में भेज दिया गया। PAKISTAN के पास खबर यह थी कि INS Vikrant बंगाल की खाड़ी में है और उसका जो स्टेशन है वो है विशाखापट्टनम। ये PAKISTAN के पास खबर थी। अब भारत को अभी तक ये जानकारी नहीं थी कि Ghazi को लेकर PAKISTAN ने क्या चाल चली है और कैसे वो Vikrant को ठिकाने लगाने की साजिश बुन रहा है। इस Ghazi में 92 लोग सवार थे, 92, जिसका एक ही मकसद था और वो था INS Vikrant को डुबोना। लेकिन हुआ ये कि जब Ghazi 92 लोगों के साथ Vikrant को निशाने पर लेने के लिए आगे बढ़ा तो एक दो चीजें ऐसी हुई उस वक्त, चूंकि हा, हालात ठीक नहीं थे, जंग के माहौल थे, जंग हो रही थी, तो दोनों देश के लोग, सेना एक दूसरे की बातों को इंटरसेप्ट कर रहे थे, सुन रहे थे।
ऐसी एक बातचीत चिटगांव की नेवी को एक संदेश दिया था Ghazi में सवार बानवे लोगों में से जो उनके कैप्टन थे, और संदेश ये था कि उनको एक खास किस्म का लुब्रिकेंट चाहिए, एक खास किस्म का तेल जो खासतौर पर सबमरीन और माइन स्वीपर में ही इस्तेमाल होता है। अब ये एक संदेश भारतीय नेवी ने पकड़ लिया। अब यहाँ पे ये सोचा गया कि आखिरकार चटगांव में Pakistani Navy एक खास किस्म के लुब्रिकेंट, खास किस्म के तेल की मांग क्यों कर रही है। और इसके बाद जब उसकी जांच की गई तो पता चला कि Ghazi को हिंदुस्तान बंगाल की खाड़ी की तरफ भेजा जा रहा है। और जब Ghazi को भेजने की बात आई तो फिर यह साफ हो गया कि इसके निशाने पर INS Vikrant होगा। तो इसी के बाद फिर इस सबमरीन का नाम क्लियर हो गया कि ये Ghazi है। अब जब ये बात आई और Ghazi को लेके अपनी नेवी और बाकी सारी जो एजेंसियां थी उन्हें मालूम थी कि वो क्या कोहराम मचा सकता है, यहीं से एक प्लानिंग शुरू हुई। प्लानिंग ऐसी ज़बरदस्त थी कि जिसकी दूसरी मिसाल कभी मिलती नहीं है। एक जहाज को बचाने के लिए एक दूसरे जहाज को दुश्मन के जहाज के निशाने के सामने खड़ा करना, और उस जहाज में लोग भी हैं और वो जहाज उतनी ताकतवर नहीं है। खतरा ये है कि अगर निशाना सही लगता है तो अपने लोग मारे जाएंगे, वो जहाज तो डूबेगा ही, लेकिन अपने सबसे बेहतरीन और ताकतवर जहाज सबमरीन को बचाने के लिए एक दूसरे जहाज की बलि और उस जहाज में सवार दूसरे सैनिकों की बलि, ये एक प्लानिंग थी। तो इसीलिए कई बार जहन में आता है कि जो जंग है, जंग में सब कुछ जायज़ होता है जीत के लिए, और इसी जीत को और INS Vikrant को बचाने के लिए उस वक्त एक रणनीति बनाई गई। और रणनीति ये थी कि भारत ने सबसे पहले तो विशाखापट्टनम से INS Vikrant को हटा दिया और उसको भेज दिया अंडमान सागर तक। वो थोड़ा समंदर तल के नीचे है, और हालांकि INS Vikrant का जो स्टेशन था वो हमेशा विशाखापट्टनम था और ये Pakistani Navy को भी मालूम थी। तो पहला काम ये किया कि Ghazi के निशाने से INS Vikrant को दूर कर दिया गया बड़े गुपचुप तरीके से। विशाखापट्टनम से INS Vikrant हट गया और अब उसको अंडमान सागर में तैनात कर दिया गया, और ये बेहद गोपनीय तरीके से किया गया। लेकिन अब ये है कि PAKISTAN को ये कैसे यकीन दिलाया जाए कि INS Vikrant अब भी विशाखापट्टनम में है, क्योंकि PAKISTAN को जब तक ये यकीन नहीं दिलाया जाएगा तब तक वो विशाखापट्टनम की तरफ Ghazi को भेजेगा नहीं और फिर ये सारी चीजें होंगी नहीं। इसके बाद एक नई चाल चली गई। उस वक्त आमतौर पर पब्लिक या जो लैंडलाइन फोन होते हैं, इन सब चीज़ों पे वॉर और ऐसी चीज़ों की बातचीत नहीं होती थी, लेकिन एक बड़ी मीटिंग हुई और तय ये किया गया कि INS Vikrant विशाखापट्टनम में ही है, अंडमान में नहीं है, ये बात किसी तरह Pakistani Navy तक पहुंचाई जाए। इसको पहुंचाने के लिए अब नेवी के अफसरों ने फोन पर बातचीत करनी शुरू कर दी और ये मालूम है कि ये फोन इंटरसेप्ट होगा, Pakistani Navy सुनेगी। इसके बावजूद अब मैसेज देने शुरू कर दिए गए। मैसेज देने शुरू किए गए, PAKISTAN ने भी पकड़ लिया, तो PAKISTAN को और खुश कि चलो INS Vikrant वहीं पे है। लेकिन बात इतनी ही नहीं थी, अब ये भी था कि INS Vikrant से भी कुछ ऐसा मैसेज निकले जिससे PAKISTAN को यकीन हो जाए। लेकिन अब INS Vikrant है अंडमान में और उसकी जगह पे एक दूसरे जहाज को, जो INS rajput, उसको भेज दिया गया विशाखापट्टनम। अब Vikrant को खोजने के लिए Ghazi पीछे लगी हुई है और इधर दूसरे जहाज को जो INS rajput, इसको खड़ा कर दिया गया विशाखापट्टनम में और INS rajput से अब संदेश लीक करने शुरू कर दिए गए। ऐसे संदेश जो कि Pakistani Navy को लगे कि INS Vikrant से ही आ रहा है। तो ऐसे बहुत सारे संदेश Pakistani Navy ने पकड़ लिए और उन्हें हंड्रेड परसेंट यकीन हो गया कि INS Vikrant से ही ये संदेश आ रहा है और INS Vikrant जो है वो विशाखापट्टनम में खड़ा हुआ है। इसी के बाद Ghazi में तैनात Pakistani Navy के इशारे पर लोगों ने तय किया कि वो Ghazi का रुख विशाखापट्टनम की तरफ भेजेंगे और INS Vikrant को मार गिराएंगे, ये पानी में डुबो देंगे। 27 नवंबर को Ghazi विशाखापट्टनम पहुंचता है। 14 नवंबर 1971 को ये बंगाल की खाड़ी से चलता है, कराची से चलता है, 92 लोगों को लेकर, और करीब 13 दिन के बाद 27 नवंबर को ये विशाखापट्टनम पहुंच गया। विशाखापट्टनम पहुंचने के बाद INS rajput के बारे में तो जानकारी थी नहीं, उन्हें यह था कि INS Vikrant ही है। उन्होंने उस पूरे रूट में पानी के नीचे माइंस बिछा दी और इसके बाद माइंस बिछाने के बाद अब वो INS Vikrant के करीब जाकर उसे ढूंढने की कोशिश करने लगे। इधर INS rajput लगातार अब भी मैसेज लीक कर रहा था अपने पनडुब्बी से, ताकि Pakistani Navy को यकीन हो जाए कि ये INS Vikrant ही और विशाखापट्टनम में ही बेस्ड है। तो उन संदेशों ने पाकिस्तानी submarine Ghazi में सवार लोगों को और ज्यादा कंफ्यूज कर दिया। इसके बाद वो रास्ते में माइंस बिछाते हुए आगे बढ़ते गए ताकि वो INS Vikrant के पास पहुंच सके, हालांकि वहां INS rajput है। इसके बाद फोर्थ दिसंबर की तारीख आती है। 4 दिसंबर की रात को, रात में INS rajput को सिग्नल मिला, लेकिन उस सिग्नल से यह कंफर्म नहीं हुआ कि ये कौन है, Ghazi है या कोई और है।
लेकिन फिर भी उन्हें लगा कि ये Ghazi है और INS Vikrant के धोखे में वो और करीब आ गया है, अब कभी भी हमला कर सकता है। यहाँ दो खतरा था, INS Vikrant के नाम पर INS rajput पे Ghazi attack कर देता। INS rajput में भी बहुत सारे अपने नेवी के लोग सवार थे, उनकी जान जा सकती थी। और INS rajput उस वक्त इतना ज़्यादा वो मतलब उसको हटाना ही था, बेड़े से हटाकर एक तरह से कबाड़ में भेजा जाना था, उसके कल पुर्जे खुलने थे क्योंकि उससे बेहतर विक्रांत आ चुका था। लेकिन फिर भी दुश्मन के सबमरीन को धोखा देने के लिए अपने जवानों की जान को जोखिम में डालकर INS rajput को इसलिए खड़ा किया गया ताकि Ghazi को गुमराह किया जा सके। 4 दिसंबर की रात को INS rajput ने सिग्नल पकड़ा, उन्होंने एहसास हो गया आखिर में कि ये Ghazi ही है। भारतीय नौसेना और भारत की तरफ से ये जो दावा है, इसके राजपूत थे, राजपूत के कैप्टन थे इंदर सिंह। इन्होंने जब इस सिग्नल को पकड़ा तो उन्हें लगा कि ये Ghazi है और इससे पहले कि Ghazi हमला करे, पानी के अंदर से उन्होंने दो ब्लास्ट किए और ये धमाका सीधे जाकर Ghazi में हुआ और Ghazi कहते हैं वहीं पे नेस्तो नाबूद हो गया, बर्बाद हो गया और पानी के अंदर ही डूब गया। ये इंडियन नेवी का कहना है कुछ लोगों का, हालांकि इसके जो पूरे डॉक्यूमेंट्स हैं, पूरा क्या हुआ वो क्लासिफाइड है, आज तक ओपनली इसको साझा नहीं किया गया है। लेकिन दूसरी तरफ Pakistani Navy ने बाद में ये क्लेम किया, उन्होंने माना कि हाँ Ghazi उनका डूब गया है और ये बड़ा झटका था उनके लिए। लेकिन उनका कहना था कि Ghazi को INS Vikrant या INS rajput ने नहीं मारा, बल्कि उसके अंदर एक तकनीकी खामी आ गई थी, टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई थी और उसकी वजह से धमाका हो गया और उस धमाके की वजह से Ghazi डूब गया। ये बात Pakistani Navy का। भारत की तरफ से यह है कि INS rajput ने इसको दो धमाके करके डुबोए। PAKISTAN का कहना है टेक्निकल खामी की वजह से ये डूब गया, लेकिन हकीकत क्या है ये आज तक क्लियर नहीं है। उसकी वजह यह है कि हमने 1971 के इस सारे इंसिडेंट को गोपनीय रखा है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आप पब्लिक डोमेन में नहीं लाते हैं। आपकी जंग की रणनीति, कैसे लड़ना है, कैसे दुश्मन को मारना है, आने वाले वक्त में भी कभी ऐसी ज़रूरत पड़ सकती है तो आप उसका खुलासा नहीं कर सकते हैं। इसीलिए INS Ghazi को लेकर भी या INS Vikrant और Ghazi को लेकर भी पूरी तरह से पिक्चर क्लियर नहीं है। लेकिन Ghazi का मलबा विशाखापट्टनम के अंदर समंदर में आज भी मौजूद है और कुछ वक्त पहले 2016 में वहां पर एक नौसेना का बहुत बड़ा एक जो प्रैक्टिस और वो सारी चीज़ें होती कई देशों के साथ, तो उस वक्त प्रणब मुखर्जी थे राष्ट्रपति देश के, वो वहाँ पहुँचे थे विशाखापट्टनम और कहते हैं कि वो अपने कई लड़ाकू ऐसे सबमरीन और उस पर सवार होकर जब जा रहे थे तो एक जगह वो ऐसी जगह पे से गुजरे थे जहाँ पे ठीक उसके समंदर के नीचे PAKISTAN के Ghazi का मलबा मौजूद था और वो मलबा आज भी मौजूद है।
तो मलबा वही है और आज भी इसको एक बड़ी कामयाबी के तौर पर देखा जाता है, क्योंकि PAKISTAN के लिए बड़ा झटका था Ghazi का यूं डूब जाना और डुबा दिया जाना। उसके बाद फिर 71 की जंग हुई, PAKISTAN की बुरी तरह हार हुई, लाखों सैनिकों को उनके सरेंडर करना पड़ा, Bangladesh एक नए देश के रूप में जन्म लेता है। तो हालांकि उस जंग की कई बहादुरी और अलग-अलग किस्से हैं, किस तरीके से सेना ने काम किया, किस तरह एयरफोर्स ने काम किया, लेकिन इस जंग से जुड़ी हुई एक कहानी इस Ghazi से जाकर जुड़ती थी। अब यहाँ पे दो चीज़ें थी, दुश्मन को धोखा देने के लिए अपने ही राज को पहले वहां तक पहुंचाना, ये एक रणनीति थी भारतीय नेवी की। दूसरा, दुश्मन को धोखा देने के लिए एक जहाज को उस जगह पे खड़ा करना जहां उन्हें लगे कि ये INS Vikrant है, जबकि वो दूसरा जहाज है, लेकिन उसके अंदर भी नौसेना के तमाम लोग हैं, अफसर हैं, और ख़तरा ये भी है कि अगर उस पर हमला हुआ उनकी जान जा सकती है। तो ये सारी चीज़ें बताती हैं कि जंग में सिर्फ बहादुरी ही नहीं बल्कि आपकी प्लानिंग, रणनीति का भी एक बहुत बड़ा रोल होता है। और सबसे बड़ी चीज़ ये होती है कि जंग में जीतने के लिए बहुत कुछ दाव पर लगाना पड़ता है और उसमें एक चीज़ जान भी है। तो ये थी कहानी Ghazi की, Ghazi के डूबने की या डुबाने की। आज कहानी में इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी किसी नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you.